कि आप हाथों की रहतकु कबेचाना हाथों की रेखाओ का कमाल इसके लिए कभी भी इस अब बाद आपके आपके तुम आपके तो आपकी तो रहा है और यहां से यह इंपेट आ रहा है तो वहीं से लोग इंट रहेंगे बिचे बीचे आजेंगे विवेग जी ज़र हमारा हाथ देखके पड़े क्या लिकाएं से इंपोर्टें सच्छे इंटर्सिंग सब्जेक इस अरवाज पामिस्टी की खासियत ही कि बहुत कम लोगों को तो में आती है कि बहुत कम लोग इसको पढ़ाते हैं रीजन उसका यही रेखाओ कर पेचानना रेखाओ पे कानकरना रेखाओ पे अक्तिविटी इस नौट पेश पामिस्टी इस और एखके बढ़ेंगे से लगाई आज के लिए ठाथना ओटना अपरणना श्टेंटी है न ऐसिक इन जानाव आज के लिए तो दुटिसरी पामिस्टी हमारे अज कि हमारे अजकिए फेकल्टी जून्हें ने पामस्टी के यह पाइए बेसिक गएठी में अभी घ्ली साग्यों रहा है कि इनले जो लोगों संच्छती थे हमें बेसिक रहे थिर्ज और बढ़ां से किया हुग अंजोientos फेषिद यहा होगा व क्यूंकि इन्हों तो इन्होंने इंद्धि करी आप खास्ता है तो जो कि आज इस पार का सब्जेक्ट मेडिकल पामिस्ट्री प्योंकि अपको जब भी पकट में आ सकती है जब खोष्रियम के हैं लगतार देखते। आज भी देक रहा हैं आज रहा आज भी ऐग्ञांपल picture लिजु स्था पति जा चाना है, और रब खूखने बीकार नचकी फिर्शना अब इस आूंट इस फिए लाइब तो बहुत ही हरी साधना के बाद पामिस्टी पकड़ में आती है और मितुन जी ने बहुत ही मैनद करें पामिस्टी से लएफ पामिस्टी इसके लावज वाब रशार देन से पर दो चीट मैं वहरी वह किक लिए आपको यहां पर बिश्डेंटियोग थे प्रेस्ट जो लो फ्रीटे पर प्रेस्ट नेमिडीज अबर ऑफ इसके अंड्य नाव प्रियू इसके रब आक एड मेशा कोशिचा की किके विल पर अब आप सब के साथ लगतार इसके हम पथ्ता आगे बखत रहेंगे और बारत अबारत इपर पिजवतुनु बढ़ेंगे कि अचे वेबिनर सीसानी युई आझमने अच्छे इव रहेंगे और अचे अचे वेबिनर को आगे रूप लेका दें ऑर आप सबसे में अनुअ कि आप्तुन जी जुनुन ने पामिस्टी के इंपर एक लिए अपर्ट वाइद सब्सक्राइब एफ और और इस तल्ट यू ज जन्डी ऐस्ते जा सो यहांन वगदैंग गलाट इंप अच्छा ग्यान रखते हैं जान। हम में व्रस्टाइम अभी पामिस्टी वार में तो ऑस्व जे लेजिए अब लेकिण वह पामिस्टी से इन पूला की आप हमारे को सब्सक्रिश निगाले को अपना पार्षिप्सर आपके इस बतूर ज्ञान का लाब अब करें हैं मितुन जी आपका बहुत बहुत स्वागता है, I request all the participants to please keep their videos on, please keep their videos on, thank you, Mithun जी you may please continue, thank you, yes, thank you, thank you, thank you, बहुत बड़ा इंट्रोड़क्शन हैंनों दे दिया और यू मैं विद्धयारती समस्ता अपने अपको, क्योंकि हर दिन सीखने को मिलता है, हर दिन कुछने कुछ निया ही आ जाता है, और पामिस्ट्री एक ऐसा सब्जेक्ट है, जिसमें बहुत सच करना बहुत कुछ सीखना अभी भाकि है, पर्टिकुलर्ली क्योंकि मेरा खुद का एक परस्तनल इंट्रेस्ट मेडिकल पामिस्ट्री में रहा है, और मेडिकल फील्ड से मैं बिलॉंग करता हूं, तो इस वोज़े से मुझे जाधा इजी हो गया उस चीज़ को समझना और अंडर्स्टैंड करना, त आहं पूर्ब करते हैं, अपने बिचारों को प्रकट करने के लिए हाथों का प्रयोग करते हैं, थिक हैं, एक हाथ जो है हमारा ऊर्जा का केंद्र भी होती है नॉरमली आप लोग देखेंगे जब हम किसी बड़े बुज़ुर्ग को पैरच होते हैं उनसे आशिरवाल लेते हैं तो सीधा हाथ उठता ऐसा हाथ क्यों बाया हाथ नियूड़ता है धाया एक तरह थे क्यों उठता और इसलिए होता है क तो यह जब हाथ उठता आशिरवात देने के लिए तो यहां से उर्जा निकलती है लिटरली आपने जो रेकी हीलर्स हैं जब वो रेकी देते हैं इंस्टेंट हीलिंग देते हैं तो उसमें आप लोग अगर जिन लोगों ने ले रखा हैं उनको पता चलेगा कि किस तरह से यह काम करता है तो हात के अंदर जो और जा का पॉइंट इस उर्जा के पॉइंट का विस्तार पूरे हाथ में प्यक्ता है जो मिबनावत है तो जो हमने पहले आंके बिए शुक्कर बिno arrived से पढ़ाय हुआ है आप लोगों जी लोगों को सीख सकते हैं हमारा सब रिकॉर्डिंग क्या हुआ है जो लोग इंट्रेस्टेट है वो आप उसमें से सीख सकते हैं उसके इलावा इसमें अडवांस में यह होगा कि पर्टिकुलर्ली अपने हाथ में किस तरह से जानेंगे कि कॉन से पोर्षिन में किस बिमारी का कनेک्शन बनता हे थाकि पहले से आप अलर्ट हो जाए और समझ लें कि आपको कौनसी बिमारी हो सकते हैं आज के रेट में सब से जादा है इंसान किस चीज से टेंचन में रहता है, इंकम करना तो ठीक, सबको इंकम करना होता है, भागा दोड़ी वाली लाइफ है, हर कोई भाग रहा है, पैसे के पीछे है, या फिर खुद अपने लाइफ को बिटर बनाने के पीछे, हर कोई भाग रहे हैं, ठीक, अल्मोस्ट देख कर में क्या होता है सबसे बड़ा ignorance होता है अपनी सेहत अपनी हेल्थ का ध्यान कोई रखता नहीं है सबसेशली वो लोग जो लोग दिन रात महिनत कर रहे हैं उनको अपनी जवानी में लगता है यार सब कुछ कर लेंगे कोई प्रॉब्लम नहीं है अपना तो भाई अपने अंदर जब तक जोर है हम सब कुछ कर सकते हैं हमें कोई रोकने वाला नहीं है लेकिन जैसा ही 40 क्रॉस होता है धीरे धीरे बिमारियां घर करने लग जाती है जैसे 50 क्रॉस होता है अब वो बिमारिया प्रकाशित होती है बिखने लगती है बाहर के हो इसे लोग जो लोग बहुत ज़्यादा बिजी रहने वाले तीक है इसलिए कि अगर पहले से ही अपने हाथ को देखकर यह समझ ले कि आपको कौन सी बिमारी हो सकती है तो आप प्रिवेंशन में आ जाएंगे क्या समझेंगे कि आपको सपोज अगर किसी के हाथ में इस तरह से जैसे यह जो तरजनी उगली के नीचे ब्रस्पति का परवत है यहां पर को बहुत बड़ा स्पार्ट बना हुगा कुछ ऐसा बना हुगा है जो दिखने में ही बड़ा ही अजीब सा लग रहा है ठीक है तो ऐसे वस्ता में व्यक्ति को सांस से संबंद है यानि लंग्स से रिलेटेड इशूस चालो हो जाएगा अब उस बंदे को पता नहीं होगा और तो आप पहले से अलॉट हो जाए और पहले से अलॉट होने की वजए से जब भी आती है और पहले सब्सक्राइब तो बहुत जल्दी बिमारी आते वह आप वहां से रिकवर निकल जाए घिक है इसलिए मेढ मेडिकल पामिस्टी का उतना जादा importance है मैं आपको एक छोड़ा सा वीडियो यह दिखाता हूं सैंपल दिखाता हूं स्क्रीन शेयर कर लेता हूं कि आप स्किन शेयर कर सकते हैं आप तो रहें से स्किन शेयर हाँ मैं कर देखें आपके सामने एक हाथ है जिसमें पर्वतों के उपर कुछ बिमारियों के नाम लिखा लिखे लिए अंगुठे को छोड़कर अंगुठा बेसिकली हमारे उनसे संबंदित बिमारिया लिखे गए अब सब इन चीजों को समझने से पहले अगर जिलनों का बेसिक क्लियर होगा कि यह वाला जो पॉर्षन है यह गुरु के पर्वत का हिसाब आ जाता है यह गुरु की उंगली कही जाता है यह शनी है शनी का पर्वत शनी के उंगली सूरी का पर्वत सूरी के उंगली बुद्ध का पर्वत और बुद्ध के उंगली यह वाला पॉर्षन मंगल का है यहां पर आजाता है चंद्रमा और यह आजाता है शुक्र केतु आता है इस जगह पे और राहू आता है इस जगह पर और कुछ हिस्सा यहां पर बुरु का भी आ जाता है यह जो है अंतह ज्यान या इंटूशन के लिए यह वाला परवत प्योग होता है नॉर्मल लेकिन यह ज्यादा दृष्ष्यमान नहीं होता यह बहुत जब बहुत माइनुट्री किसी चीज़ को चेक करते हैं तब हम इस गुरु को इस्तमाल करते हैं नहीं तो यह गुरु सब और यह मैंतों टूशए को परकते हैं तूशें के लिए जी उए तो यह आगया आपके सामने जिस तरह से ग्रहों से संबंधित और उनके परवस्तों में होने वाली बिमारी अब देखिए सबसे पहले सबसे बड़ा उधारन यहां पर लेते हैं गुरु परवत का यह यह वाला इस्पेशली यह वाला पोर्शन जो है यह आपके लंग्स को दिखाता है फेफ़णों को ठीक है तो फेफ़णों से संबंधित अगर कोई भी समस्या हो जैसे आज के डेट इवन मैं पेशिंट्स को ऐसे करके गोद में उठा उठा के बेट पर रखता वो जाते थे चलते वे बात्रूम में ट्वालेट में गिर जाते और उठके नहीं आपाते विकॉस विकनेस क्योंकि उनका लंग्स अल्रेडी डैमेज हो चुका हो तो ऐसे सिच्वेशन में उस अगर यह वाला परवत को अगर टच करके देखा जाए यह अगर बहुत जरुआ से जादा सॉफ्ट है और पफी है यानि फुला हुआ है तो ऐसे लोगों का लंग्स बहुत प्रेशर आ जाए तो कभी भी हार्ट फैलियर आ सकता है इनको लंग्स से चीज़ें हो सकते हैं तो इन लोगों को हमेशा या तो मास्क पहन के रहे या धूल मिट्टी से दूर रहे या अगर उनको कभी भी बाहर जाना हो तो हमेशा मास् इसे लोगों को ना हमेशा जैसे इन से जब भी बात करेंगे ना तो इनके बात करने का तरीका होगा दो बात बोलेंगे और बात करने में उनके गले से सरसराहट किया आवा जाती है एक सरसर सी आवाज आती हमेशा ऐसा लगता है कि गले में और चेस्ट के पास कंजेशन है बल्गम फसा हुआ है ऐसी यवाज आई तो यह पर्टिकुलर्ली हम इसलिए देखते हैं कि ब्रहस्पति को नॉर्मली हमारे कुंडली में कहा गया है जीवकारत यानि कि प्राण दे इस तरह से ब्रहस्पति का इक्स्प्रशन दिया गया है उस हिसाबसे फैफ्रे का हिस्सा जो हाथ में इस जिखाता है अब नेक्स पर जाते है सीधा उपर यहां लिखा हुआ जिगर मितलब लीवर, पित, गॉल-ब्लडर, तिल्ली यानि स्पलीन, ठीक है यह तीनों पॉर् पेट के उपरी हिस्सा तीक है जिनका ये तीनों हिस्सा अच्छा रहता है उनका बात करने का तरीका हमेशा उंगली ऐसे उंगली हाथ कोई बात करेंगे उंगली दिखा के डरा के डॉमिनेट करके जिनका जितना स्ट्रॉंग होता है ठीक है लिवर जिनका जितना प्रभावित कर पाएंगे और वैसे लोगों का देखना जब भी बात करेंगे बात करते हाथ उठाएंगे राइट हैंड और उंगली हमेशा मैक्सिम यह उनकी साइकलोजी होती है यह वह दिखाता है कि ऐसे लिवर जो है बहुत ही तगड़ा है इसको कुछ भी खिला दो होगा वह जाए तो जिगर का हिससा यानि यहां पर इस उंगली के इस वाले पोर्शन में किसी भी तरह का कोई भी स्पार्ट दिख रहा है काला रंग काला स्पार्ट काला तिल बन गया है या फिर गइया पर कई लोगों के आथ मैं ऐसा होता है कि एक ऑने लग जाता है तो समझ लो कि आपका लिवर जो है अब जो है चेंज आ रहा है या तो लिवर फैटी लिवर हो रहे हैं आप जरुबर से ज़्यादा खाना खा रहे हैं या या फिर जिसों कहते हैं लिवर स्रॉसिस या किसी भी मेडिसिन का साइड एफेक्ट होने की वज़़े से भी लिवर हो जाता है कि यह जो जब होता ना कैसा दिखता है वो दिखता है जब आपने लिवर डेंडे का बॉर्ट्यू खिए विक एधा oggi जैसे लिवर पर बबल्स आना-स्टार्ट हए गि tranqui का यह वाला portion पार्ट जैसे जैसे लिवर्स में चेंजर आते जाएंगे लिवर अगर आपका फस्क्रास है तो यह वाला बिल्कुल हलका हलका सा पिंकिश कलर में बहुत चमकता वह दिखेगा सब अपनी हाथ में देख सकते हैं यह वाला पॉर्शन अगर लिवर्ट दैमेज हो रहा है तो यह वाले पॉर्शन में कुछ ने कुछ दिख्कत आगे कई बार जो होता है जैसे हाथ कभी-कभी ना यूज होते वह खुश हो जाता है तो अभी अगर आपका हाथ में नहीं कुछ दिखाई दे रहा है तो आप ऐसा काम कर सकते हैं हाथ इस वाले पॉर्शन में किसी भी तरह का डामेज हो रहा हो या किसी भी तरह का कुसी का जैसे इस तरह का प्लस का इस तरह की दो रेख़ाय बनिया उसमें बीच में इसका कट लग गया है da इसको स्टोन होगा ही होगा इतना मैंने देखा मेरी वाइफ के हाथ में ही है उसका सर्जरी हो गया तो पर्टिकुलर्ली यह जो पोर्शन है यह उंगली जो है आपके अपर अपर का कनेक्शन किस तरह से बना हुआ है वो जो है समझने अगर आपको है तो आपको ब्रश्पति का परवत के उपर ब्रश्पति के उंगली को अच्छे से देखना पड़ेगा अगर गलती से कहीं भी यहां पर क्रॉस बन रहा है तो शीन डैमेजेज भूंद ऐसे लोगों को रख्व्रट सम्बंदी बिमारी आने लग जाती और फिर स्जीन जो है वह बलड सेल्स को बनाता है इसे लोगों को यहां पर क्रॉस हो जाए या कट आजाए तो ऐसे लोगों को बहुत सावधान हो जाना पड़ता है मैंने अब वो मुझे मैंने उनसे पूछा था कि मैं आपके हाथ का फोटो ले सकता हूं नहीं बना अगर पूरा वृत बन गया होता मतलब पूरा गोल चक्कर बन चुका होता तब शयद वो चली जाते हैं उपर अगवान के पास वो पूरा वृत नहीं आधा बना था इसलिए वो सेफ हो गई और उन्होंने पूरे लाइफ को बहुत डिस्सिप्लिन तरीके से सर्वाइब किया शीज़ए डांस टीचर इन कोलकाता रोविंद्र भारती पाइगाड मैंने उस फीमेल को मैंने हाथ जोड़ा आपकी हिम्मत सही में दाद बेनी मतलब उस फीमेल के अंदर इतना ज्यादा एनरजी इतना पावर था उनको हुआ था स्प्रीम का कैंसर वहीं से शुरू हुआ था लेकिन उसके बाद धिरे-धिरे पुरे बलड में वह तो उन्होंने पूरा फाइट किया और अभी तक वो पढ़ाती है अभी तक वो डांस सिखाती है खुद भी डांस करते हैं बहुत एनरजेटिक बहुत डिस्सिप्लिन में रहती है खाने से लेकर टाइमिंग से लेकर उनके पास स्टॉपवच रखा हुआ रहता है हर टाइम तो इस ब्रहस्पती की उंगली में ये खराब हुआ है और साथ में ब्रहस्पती अच्छा है इसलिए उस फीमेल के अंदर अवेर्नेस बहुत अच्छा होने के वज़े से उन्होंने कैंसर को मात दे दिया अभी शीज आउट ऑफ डेंजर लेकिन क्योंकि कैंसर एक ऐसा डिसीज है जो फिर से वापस आ सकता अगर आपने डिसिप्रिन तोड़ा तो इसलिए वह बहुत डिसिप्रिन रहती है इसलिए वह अभी भी बहुत आक्टिव है और बहुत ज़्यादा डिसिप्रिन अब सेकेंड में देखे यह आता है शनी का परवत शनी क्या कारण होता है वैधिक में शनी को दुख का कारण का अगया है ठीक है उदासी, sadness और वात रोग, वात रोग क्यों होता है, बात मतलब होता है आपके शरीर में जितने भी joints हैं, हड्डियों में इससे संबंधित, joints से संबंधित समझ से हैं, दर्द, घुटनों में दर्द, spinal cord में दर्द, पीठ के पीछे दर्द, गर्दन में दर्द, कमर में दर्द, मतलब दर्द से छुटकारा नहीं, यूरीक एसिट का बहुत ज्यादा बढ़ जाना, यूरीक एसिट, देखें, अगर आप चेक करवाएंगे, देखें, आपका जो है, 0.70 से उपर आ गया है, और किसी भी तरह से आप हिलते-डुलते भी है, थोड़ा साई movement होता है तो inflammation होने लग जाता है, जलन होने लग जाता है joints के पीश, या सीडियों से उतरते वक्त, दो स्टेप उतरे फिर रुप गया है, फिस दो स्टेप उतरे रुप गया है, रेकेट हो जाना, मतलब घुटने से नीचे वाली जो हड़ी है, उसमें जरूर से ज़्यादा बेंट होता है, टीड़ी हो जाती है, ठीक है, वो कारण होता है, अगर शनी disturbed है, शनी में किसी भी तरह का cross बन रहा है, ठीक है, इस तरह के cross आ गया, या black spots आ रहे हैं, दिख दिखने लगए, धब्बे आने लगए, तो उनको joint related issues आेखेंगे, कई लोग़ों के हाथ में कैसी रेखा बनती है शहनी की रेखा बिल्कुल ऐसा लगेगा कि भाग रेखा सीधी गई है इनको तो कुछ प्रॉलम नहीं है लेकर उनकी एक शाखा निकलके समगल से निकलिया और उसमें भी कठ है तो अब क्या हुआ इसके बार इसके उपर आते हैं आते हैं ठीक है और मैं इसके इससे संबंदि साइकलोजी को भी समझाऊंगा क्यूं बिमारिया आती है और किस वज़े से यह डिस्टरब होता है यह हमारे कोर्स में आगे भी है इसके पीछे साइकलोजी क्यों है क्योंकि हर एक बिमारी का कारेंट जो है वो साइकलोजी शुरुवात इसकी साइकलोजी से होते हैं जैसे आको ऊआपका वैसे आपका यह होता है और इसे जा रहता है मापने जो इंसान इस монसान अपने यह जो है उंगली आथ से संबंदित है बड़ी आथ चोटी आथ सबायाते हैं यक्रित से संबंदित है इसमें आथों से संबंदित बिमारिया होते हैं जैसे अलसर और हड्डियों मतलब वात रोक कब आता है जब आपका पित्त शरेजिए में बढ़ा रहता है जो भी आप खाते हैं आपका पेट जो है इंबैलेंस हुआ रहता हमेशा से लग रहा कि डोटिंग हो रहा पेट के अंदर कुछ थोड़ा सा खाया कि नहीं असा लग रहा स्टमक इतना बड़ा फूल के बैठा हुआ है तो यह आथों से संबंदित इश्यू को देता है तो आप जो है वो सुचारू रूप से चलेंगे अपना काम ठीक तरीके से करें क्योंकि इसका आतों से रिलेशन है शुरुआत जो है किसी भी आप साइकलोजी की कहले उदासी जैसे इसमें लिखा हुआ या बात रोक लिखा हुआ है तो वात जो है वो पित्त के बढ़ने के ब सब्सक्राइब करने के लिए या मुवमेंट को रिगुलर बना रिखने के लिए उसका फिएच वैलू धिरे-धिरे खराब होता है उसकी कमी हुआ जिसके विज़ा से हड्डियों के बीच में बहुत ज़्यादा फ्रिक्शन होता है तो पेट से सम्मंदित बिमारियां कैसे पेट में पेट का जो वैल्यू है वह खराब होता है मेडिसिंस की वज़ासे अधिसिंस यानि अलोपेथी मेडिसिंस का साइड एफेक्ट तो इसलिए देखिए हां डॉक्टर जब भी कोई दवा देते हैं साथ में गैस की दवा दे समाझ लीजिए जाधा ना लिया करें कि बहुत डेंजर चीज़ है अब जाते हैं सूरी परवत में सूरी परवत सूरी का कारेक होता है सन यानि आपके रिदय और आंक हाट जो सबसे इंपोर्टेंट और एक मात्र टॉप में रहने वाला और अगर यह बंध हो जाए तो बा आशान सवर्फ स्मेशा भी इसका पूरा बॉडी के रुच जाएँ है तो सूरी में किसी Cena की गणभड़ी की आ जाए जैसे क् रॉस के लूड़ा झाक जाएगा उसको आखों के विमारी आखों में चस्षमा रहेगा डेफडिनेट ली ठीक है उसको आखों समंदित समस्या आनी ही है बात में हिद्धा आएगा वो देखा जाएगा लेकिन उसको आख आए किसी ना किसी एक आख में समस्या एक है जान पर चान कि उनको किड्नी का इश्यू है उनके यहां पर इस जगह पर मतलब यह जो हमरा back skin होता है और जो सामने वाला skin होता है इसके जूंट भी तक भ enorm उनकी उमर होगी 45 बहुत ज्यादा हुए बहुत कम उमर में उनको किड्नी का इंफेक्शन हो गया मैं उनको बहुत पहले बुला था कि ब्लड पेशर उनका अक्सर हाई रहा करता था और कुछ नहीं होता है सब सब ठीक है तो रेगुलर बहुत टाइम से ब्लड पेशर हाई र और उनका शरी जो है मतलब सूजन में पूरे शरी में पानी भर में लगते हैं एक टाइम तो बहुत जाओ सीरियस है आज में थोड़े से सही है से बल है वो भी अपने बड़े नियम से रहते हैं उपर लिखा गया हृद है यहां से भी है और यहां से भी है एक्शली यह वह लिखा है वहां पे तील रहेगा तो यहां पर भी अगर तील रहा है इस वाले उंगी है यहां पर तो भी आपको अपने हार्ट को स्पेशल द्यान देना पड़े प्रश्यांस हम बीच में लेंगे बाद लें इसके बाद एक बाद लें लिक्तुली का इसके पूरा सेश यह इसका मतलब यह नहीं कि यहां पर कुछ नहीं है यहां पर भी है इसमें बड़ी आथ और यह आँज जो लिखाि यह यह वाला पुर्शन जो चोटी आथ है यह वाला बड़ी आथ निया में सबकुछ कछिश जोैंगे तो अब कि तिनका तो है नहीं एक परश्यांस मारे करता है हार्ट के उपर आर्टरी जो होती है बड़ी आर्टरी जिसके ब्लॉकेज की विज़े से हार्ट अटेक होता है इसका कनेक्शन यहां से बनता है यह वाला जो पोर्शन है यह हार्ट के वाल्ड को दिखाता है उसके जो वाल्ड चार पोर्शन और डिफ्रेंट वाल्ड इसको दिखाते हैं उसमें कहीं भी कभी दिखाता है तो यहां पेश गुआता है यह वाला पॉर्शन होता है बुद्ध का इसनायू विकारता और है यौन ग्रंथियां उदर के अंग उदर के अंग का मतलब हो जाता यह यह वारा पॉर्शन जो है यह आता है यूरिनल ब्लडर ठीक है उदर जो है यौन से संबंधित ग्रंथियां जो एंड्रो ग्रंथि होती है यह इससे कनेक्शन बनाता है और दूसरा जो है हमारा जो यूरीन सिस्टम जो यूरीन बनता है वो पूरा पॉर्शन यहां से कंट्रॉल होता है इसे लिए जलत अत्व कहा गया इस वाले में देखेंगे चोटे बच्छे जो लोग विस्तर में रात को नीन में टोलेट कर दें लुए गीला कर भी उम्र दस साल हो गया लेकिन अब भी नुए वाला पॉर्षन यहां पर सिर्फ जोर से पांच बार पंप करते इस तरह से वो राज को पिशाप नहीं करेगा बेड़ के उसको ट्वालेट नहीं आएगा ठीक है क्यों क्योंकि यह उंगली जो है पिटिक पर्टिकुलर्ली हमारा जो यूरिनल ब्लडर है उसके संकूचन और विस्तार यानि की कंप्रेशन अर इसको एकस्न करने में हेल्प करता है और उसकी जो पर्टिकुलर नस्व यहीं से जाती चिसविए वह एंखिए यहीं लिभक है कुछी विकार क्योंकि जो है स्नाईउ का comparative होता है अगर आंगर आप जिन लोगों को थोड़ा सा जिनका वैधिक या एस्ट्रोजी का तो अगर किसी भी तरह से बुद्ध जो है खराब है दबा हुआ है इस तरह से बार की और धलान लिए वे हैं तो ऐसे वैक्तिना बहुत व्याकूल रहे हैं और स्थेर प्रकृतिक्ति मन में स्थिरता नहीं क्यों इसका सबसे वड़ा कारण है कि ब्रेन जूह कहीं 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 डॉपमीन रिलीज नहीं कर रहा है डॉपमीन जो tweet कहा है कि बुद्ध कि अगर घढबढ है तो ऐसे 로कों का डॉपमीन ठीक से रिलीज नहीं होगा जो है वो सिगनल नहीं भेज़ेगा डॉपमेंट रिलीज करना है इस विए से उसके अंदर भैकुलता रहती है हमेशा चटपटाट रहती है वेट नहीं कर पाते थोड़ा सा कंट्रोल नहीं कर पाते जब बात करते हैं तो हरबर हरबर मतलब इतना मतलब उनके अंदर रफ्ता को इनको न बार-बार बात्रूम जाना पड़ता है दो नंबर 11 नंबर दोनों के लिए जाना पड़ता कभी इसका फुरत नहीं कर पाते हैं उनको यह तो पन्ना दिला सकते हैं या बुद्ध का मंत्र जाप करने से बहुत फर्क पढ़ जाता है अब देखें यहां पर क्या लिखावाब जो बाहरे मंगल की स्थिती नीचे का गला उपरी गला गर्दन यह वाला पॉर्शन पर्टिकुलर्डी से रिलेटर मतलब जो स्पाइनल कॉट है यह पूरा यहां भी आता है अगर किसी को बैक मतलब पीछे इस जगह पर सर्वाइकल के पास हम निकल जाता है पीछे जो फीड जो ना ऐसा हम निकला हो रहता है यहां पर जब भी ऐसे लोग का इशू रहता है तो यहां पर पटिकुलर्ड कुछ फॉइंट से पसको प्रेस करने से चिल हूए वैसे तो गर्दन हम यहां से भी देखते है यह वाला है पहला जो जॉइंट यहां से भी हम ग्रदन को चैक कर सक्ते ङड़ी को ही किया सकती है कि लेकिन यह वाला पॉर्शन जो फल यह पूर्श of Ins batch我們 जो ठीक हमारे स्वर नाली जहां पर हमारा वोकल कॉड़ है उसके बैक साइड में वो होता है ठीक है उससे संबंदित अगर बिमारी कोई हो रही है तो यहां पर किस भी तरह का क्रॉस हो जाना देखा डाउनवर्ड इस तरह से ढहलाना आ जाना ठीक है यहां पर कोई स्पॉर् वो खून की खरामी आतों की आतों के रवल इसे बारज कि अगर सोजन आ जाए जसको कहते हैं ड़ंड अंतिसों बड़ी आतों में समस्या ड़न प्रवाद्यों चंद्र परवत में और एक चीज आता है बात रोक का वह वाला हिस्सा स्पेशली जिनको घुटने घुटने से जॉइंट से संबंदी ज्यादा इश्यूज है एक तो जॉइंट वाला यहां वाला भी दिखता है यह वाला जॉइंट पर्टिकुलर्ली यूरिक एसिट के वज़े से होता है यह हर जगह पे हो गया मतलब पूरे बॉड़ी में जितने जॉइंट है किसी भी जग बिल्कुल मतलब सूजन जॉइंट में ऐसा सूजन हो जाता है रेडिश हो जाता है आप देखेंगे कईयों को यहां पर खाफी एजट लोग भी है ज्यादा मूव्मेंट करें ज्यादा सीड़ियां चड़ें तो उनको घुटने में स्वेलिंग आ जाती है और घुटना जो कि इवन पानी देखिए जो हमारे शुर्ष चन्द्र परवत चन्ड जो है वह चल को मुझा तो पर बेशा से पानी काह यह वह चंदर परवत के डैमेज होने के कारण होता है तो उनको ना इस देखने को मिला है कि चंदर परवत डैमेज है दबा हुआ बहुत जादा और उनको बहुत कम उम्रे से युरिनियल इंफेक्शन है यह पोर्षन फीमेल से बहुत ज्यादा है अगर किसी तरह ता यह वाला पोर्षन डैमेज होता है तो उनको जुरीन से रिलेटेड इस्व आता है बहुत ज्यादा शुक्र परवत शुक्र परवत को समझें तो यह पर्टिक्लरली यौन संबंधी भावनात्मक विक्रतिया लाता है इमोशनली जो कनेक्शन इस्पेशली वह इमोशन जिसमें आपके पार्टनर के साथ आप कनेक्शन रखते हैं वैसे इमोशन सब्सक्रम कि इमोशन ‫ bill can इवन जोपीमें पीौड होता है ओवरी ऑवरी ओबोर्ययल ट्रैक्ट में जो कि यह पोर्षन जितना जादा सही स्टेबल रहेगा व्यक्ति को यौन संबंदित यौन सुख में कोई समस्था नहीं गई और यह कहीं गडवड हो गया एक आदमी का दिखा था मेरे से उससे गलती हुई थी मेरे से मैं गलती भी बोल देता हूं क्या गलती हुई थी यह वाला पर्टिकुलर पॉर्षन बहुत सुंदर था उभार लिया वेता मैंने बोला कि आपका आपकी शादिश्वा जिन्देगी अच्छी रहेगा लेकिन उसको एक बहुत रेयर डिजीज था बहुत रेयरली होता लोगों मतलब एक लाख में एक हो ऐसा डिजीज होता है ठीक है वो जनिटल रिलेटेड इशू था जिस विए से जो है उसका उसको किसी भी तरह से ठीक नहीं कर से तो जनिट वो पुछ जीन में डिफेक्ट होने के विए से हो ठीक है तो एक ही मुझे ऐसा हाथ मिला जो बिलकुल डिफरे टाइप ऑफ डिजीज था जो नॉर्मली हमने कहीं देखा ही नहीं है जो नॉर्मली आपको मेटिकल बुक्स में भी बहुत रेयर ली उसको उसका उलेख किया जा बबसीर ज्वर और संक्रमन यानि इंफेक्शन पूरे बॉड़ी के अंदर इंफेक्शन का फैलना ज्वर मतलब बुखार और बबसीर मतलब फेस्टूला जिनको यह इशू आता है बबसीर से क्या होता है कच्चा खून निकलता है बिलकुल जो हार्ट से आठरी नीचे कु जाता है उस पूहु नाड़ी में जो है एक तरह का वो खुल जाता उसका द्वार खुला रहता है तो ऐसे लोगों को हमेशा ना कच्चा खूल मतलब डारेट हार्ट जो प्रडूस कर रहा है वो फून डारेट निकलता शरी उसमें बहुत ज्यादा ब्लड लॉस होता है इस जाल बन गया है तो ठीक है अगर यह लोग पहले से प्रिकॉशन ले ले ना खाए शराब ना पिए अपने पेट का अच्छे से खयाल लगें क्योंकि अल्टिमेटली बवसित क्या होता है एस रिटी का बाहर का रूप होता है यह आपके शुरुवार्स की होती है एस रिटी अगर आपने शुरू से जड़ सही कर दिया प्रॉपर फूड टाइम से खाना सही खाना खाना तला ववा नहीं खाना तो बबसीर आपको नहीं होगा अगर हो भी जाता है तो जल्दी ठीक हो जाए इतना ऑपरेशन सरजरी करने की जरूरत नहीं पड़ेगी अगर आपने नियम अच्छा कर लिया तो यह हो सकता है यह जाला है वह पूरी तरह से व्यानिश भी हो जाए क्योंकि जैसा अपना कर्म आप करते जाएंगे रेखाएं वैसी बदलती भी जाते हैं जिस तरह से कुंडली में दशा अंतर दशा के हिसाब से जो जो घटनाएं होनी होती है और आप पहले सा अलर्ट होते हैं उसके लिए और अपना जीवन दिन चरिया और अपना लाइफ अब देखें यह सबसे इंपॉर्टन पार्ट है थी कि यह बाकियों से इंपॉर्टन है सबसे पहला इंडिकेशन जो है यह जो जो है वह पूरा इग्दम यहां तक मोडियूला अबलंग गाटा जाने कि हेड के नीचे जहां पर स्पाइनल को जाके यहां पर लॉक होता है उसको उस पूरे पोर्शन को कहा जाता है मॉडियूला अबलंग गाटा जो मोटर फंक्शन को कंट्रोल करता है जो हमारे बॉड़ी के अंदर जितने भी फंक्शन होते हैं उसको कंट्रोल करता है हम हाथ पैर हिला रहे हमारे सेंसरी और्गन की सरह से काम करते हैं पूरी ची दर्द है बहुत तेज दर्द किसी को एसे हो माइग्रेन पेन हो या धूप में निकलने की विश्व हो थाइरोड दरबढ़ हो तो पुछ नहीं करना होता आप देखेंगे जब सर में दर्द होगा ना तो आपको अंगुठे के पर्टिकुलरली ये वाला पॉर्शन ये वाला पॉर्शन और ये वाला पॉर्शन बहुत पेन करेगा आप टच करेंगे ना इस तरह से इस तरह से दबाएंगे बहुत दर्द होगा मतलब इतना जिलाने वाला दर्द हलका सा पुछ किया कि एकदम से सला करेंट लग तो जब भी सर में दर्द ह और आपने यहां पे पुश्च किया और गबाने के बाद ही बहुत तेज दर्थ हुआ तो और दबाना इतना दबाना क्यों दर्ध जो हो जाएगा तो प्रेइन में होने वाला जो सर में दर्ध हो राता वो धीरे अपने आप चला जाएगा और यहाथ पराद प्रडिच ला ज यानि वहां पर कोई ब्लॉकेज रहे गया कोई नस या नर्व जो है वो ऑक्सिजिज वाला ब्लड नहीं फ्रोक कर पा रहा है तो तुरंट खुल जाता है और फिर अपने आप ठीक है और इस वाले पोर्शन को इच्छा शक्ती भी कहते हैं यानि आप अपनी स्वा इच्छा स लाइक बटन प्लीज लाइक बटन को हिट निकीजिग हम आपकी विल्पावर को भढ़ा रहे हैं लगारे तो यह विलपावर यह जो है इसनी इसको उपर रखा गया है बिकॉस यह प्रमाण से connection इसका और यह अननत है आप वीलपावर से कुछ भी कर सकते हैं कुछ भी कि anything is possible अगर Elon Musk मंगल में जाकर कॉलोनी लगाने की सोच रहा है तो उसका मतलब उसका विलपावर बहुत तकड़ा है आपकी कलपना शक्ति आपकी इच्छा शक्ति काम करती है फिर बाद में उस इच्छा शक्ति को function में लाने के लिए manifest करने के लिए उसके बारे में सोचा जाता तब यह नीचे वाला इससा तर्ख शक्ति काम करती है और यह तर्ख शक्ति क्या है हमारा spinal cord तीछे से थृर्यसिक से लेकर लंबार तक मीचे बिलकूल अपना जो pelvis bone है वहां वाला कि इस लंबार कि अब भी वी कमर में बहुत पेन ओफी में स्पेशली में साइकल में जब भी बहुत ज़्यादा पेन हो आप लोग बिस्तर में लेटे रहते हैं बस सिंपल यह करना है यह वाला जो हड़ी है यहां पर इस हड़ी को लेकर फ्रेस करना है और उसके बाद यहां नीचे वाली हड़ी को जो ठीक इस जगह पर आता है अब मैंने क्या कहाता है शुक्र मतलब यह वाला पॉर्शन जो है यह किसको दिखाता है फीमेल में ओवरी यूट्रस में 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 इसको देखा जाता है जहां पर हमारा स्पर्म बैंक होता है स्पर्म है बनता है कि हाइड्रोसिल का इशू हो जाता कई लोगों को वो भी अगर शुक्र पर्वत में कहीं भी मेल्स में गड़वड़ी है तो उनको हाइड्रोसिल का उप्रेशन करना पड़ता है तो यह कुछ है इससे जिसको मैंने एक्स्प्रेम कि आप अब आप लोग सवाल पूछ सकते हैं कैसा लगा पहले यह बताईए समझ में कुछ आया आप लोगों को थोड़ा सा रियक्शन दीजिए प्रेम ने कि इसमें डाल दो साइच वह इंस समझ में आया बहुत अच्छा अच्छा लगेगा और कैसा लगा आपको जो आदे एंटेगा करीव आदावन का चालिसमिंट का जो सेशन में तुन जी ने लिया जानकरी दी कैसा लगा आप लोगों को अपने प्रतिक्लिया जा अच्छा लगा आपको लेंट सेशन से अंडेड खेश वे इंट जा लगेगा लगेडा बहुत अच्छा लगा साइड वेलिगा सुगव सट एंडेट हैं वह लिए विया एं लिए इड फिर को आख च्छिए लेट बहूका इंटी क्शन से ठिजुए कि इंडि़ एंड़ि नहीं है अगर वहां पर कोई कट नहीं है अली वर्टिकल लाइंस है ने उस पोर्शन से रिलेटर्ट कोई बहुत बढ़ा इसू नहीं होगा वो ठीक रहे है अच्छे और एक सर और एक सर एस्तु लॉज्टी में यूजवी मून से हमारी इमोशन्स देखे जाते हैं तो मून परवत अपने यहां इमोशन के बार में कुछ बोला नहीं इस नोट रिलेटेट टू एनी इमोशनल इशू नहीं हाँ वो वो होगा उसमें वह हम जब क्लास करेंगे ना तो उसमें हर एक परवत से साइकलोजी जुड़िये तो साइकलोजी में सियोर इमोशन्स ओकी ओकी ने में इसलिए कह रहा हूं में दो दो चीज़े आ जाती है इस पेशली पेंटल इसूस क्यों आता है क्योंकि आपका नर्वस सिस्टम वीक होता है तो उसमें हम लोग बुद्ध के परवत और बुद्ध की उंगली को भी देखेंगे अच्छा ओकी सथ रोगे सथ कन्विंशिक ओकी सथेंक्यू थेंक्यू से जयाजी आपका पशन बो मतलब नहीं समझा मतलब ब्लॉड का इश्यू है वो ठीक हो सकता है ऐसा अनीमिया यह कुछ रहता है तो हाँ बिल्कुल क्यों नहीं हो सकता अगर अगर हापके हाथ में उस तरह की कोई स्थिति बनी है तो आप चाहते हैं कि आप क्योर कर सके उसको तो आप रेगलर योगा करें अगर कोई भी एक्स्टरनल इसू जैसे सरजरी बगरा नहीं हुआ है तो पर्टिक्लरली ब्लॉड काउंट को बढ़ाने के लिए स्प् का सबसे पहला काम क्या होता है लिवर्स प्लीन पैंक्रियास और तीनों को एक्टिवेट करता है थी कैसे थे कि उसमें प्रेस करके जब अंदर बैठते हैं तो उसका उसका जो नैचरल और यह रेखाई चेंज भी होती है सर बिल्कुल जैसे आपका कर्म होगा वैसी रेखा है बदलती रहे और क्या इसमें और सर अपने क्या बताने वाले हैं क्या सार इसमें आपको स्क्रीन स्लेट्स दिखा रहे हैं सर ये वीडियो भी भी भेज रहा है सर राजियू सर आई आपके रूटा आजेगी अच्छा थी अच्छा एक्सलेंट गिया सर वेरी मुच इंफरमेटिव सर दो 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 डॉट्स है सर इसके अदर पाजी जो है जो जो क्रोनिक डिसेजिस है कैंसर आए परालसी से वह एक्टलिक कि मोंट्स पर देखते हैं सर इसके इसमें देखिए हर एक पोर्शन का अलग-अलग मैंने मतलब हाथ के अंदर जो जो पोर्शन बताया है वो पर्टिकुलर किसी पर्टिकुलर बॉड़ी के पार्ट को दिखा रहा है तो तो कैंसर को हम समझना पढ़े हैं से अबनॉर्मल ग्रोथ आफ सेल जो बाकी सेल्स को भी अपने साथ जोड़ता जाता है और दूसरे सेल्स के फंक्शन को वो डैमेज करता है ठीक है इस नौट डिजीज यह एक्चुली बेसिकली हम समझें तो कैंसरी इसन हॉर्मोनल इसू यह हॉर्मोन क कि वजह से गड़बड़ी प्यादा हो लिए ठीक है तो कुछ मेडिकल से पहले थोड़ा समझना पड़ता है तब जाके फिर उसका क्लासिफिकेशन अब जादा अच्छे से समझ पाएं उसके दर तो मॉंड्स तो गोती ही डौब है यह यह तो वैसे सैंपल हैंड है सैंपल अपना लाइफ लाइन को भी देखना चाहिए लाइफ लाइफ लाइन अगर बहुत पहले से शुरू से ही दो भागों में बढ़ जाती है बहुत पहले से वह एक सिंबल है प्रेर से सोने का जो आप क्रास और जो दिखाए था उसके अधर तो लगा के तभी सकते हैं कुछ कुछ चीज़े मैंगनिफाई लेंस से देखे जाते हैं आज की देट में हमारा फोन है फोन से फोटो खीच लेते मैंगनिफाई कर लेते हैं वह जाता है अब तो ग्लास लेके भी कोई नहीं अब तो मेगा पिक्सल का जमाना मेगा पिक्सल में देखो जितना जूम करना कर लो तो पिसर तांट यू था अपना प्रशन कुछे तुछ तुछ प्रशन पूचे तुछ ने रहता है एक्सलेंट टीचिंग सर्मिटून सर्कीटू मैं स्टूडन रही हूं मतलब वैसे एज मुझे चोटे हैं बड़ एक्सलेंट टीचिंग एक्सपिरियंस बहुत है इनके पास तो सब्सक्राइब करने वाले हूं जानना था कि इसके बाद भी कोई इसका भी एडवांस कोई मास्टर क्रास रहेगा कि एंड हो जाएगा यहां पर इसमें जितना रिजर्च करेंगे जो भी निकालेंगे और आएगा अभी और आएगा अपने आमें पाफी लेना भी अपने हमें एक अपने हमें एक आट अचीपेंट है यह यह सब्सक्राइब करना चाहूंगी क्योंकि जब सीखना ही है तो पुरा कंप्लीट सीखने में ज्यादा मज़ा है तो डेफरेंट्ली मैं एडवांस को तर रही हूं सर् और फिर में कंटिन्यू करूंगी सर अगर्वा तो थांक्यू सब्सक्राइब जैसे शुक्र का और जैसे यह फिंगर्स है इस पर जो लाइन्स है उसका क्या मीनिंग हो आपने बला एक पर एकदम फ्लैट होता है और एक उस पर लाइन्स वगरा हाथ लाइन्स वगहरा आती है तो सीधी रेखा है तो अच्छी है सीधी रखा खड़ी रेका इन अन्यूर को घबड़ ऑट पर प्रोब्लम कोई नवेगे पर होग उस जहां अगर हम इसे ृफ्षै यू जाएगा लेकिन हम पहरामिश्ी कर रहे हैं तो ऑन्लाइन पिन हर चीज हमें क्लिए मैं एक शिusa अब जैसे अपना प्रैसियर क्न है क्या कर आ था हो कर dan आक नखिए circa तरी अफिवरा के है आसले हैं आपने बेसिक किया था पितुन जी के साथ, अनलाइन, इस पामिस्टी के साथ, आपने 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 यहां पर सर से भी और बहुत सारे यहां पर जितने भी टीचर से उनसे बहुत जिनों से कोर्स कर रही हूं and believe me ma'am, as a student में कह सकते हूं, it's an excellent platform, मतलब इतना, मतलब, excellent way में सिखाए जाता हूं, जो भी masters आते हैं, मतलब, they are really remarkable, बहुत knowledge है, बहुत experience है, मतलब, सीखना बस अपने उपर है, अपने उपर है कि किसको कितना सीखना है, but amazing teaching, मतलब, हर teacher के साथ मैंने किया है, sir, के साथ भी किया है, सारे, मैंने बहुत सारे courses कर लिए है, but excellent teaching, excellent, and बहुत, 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 बहुत ने, क्योंकि इतना, मतलब, सरकार जो रहते हैं, कि मतलब, कम फीस में बहुत इनका बहुत अच्छा है फैकल्टी का कि हम पर बहुत बड़ा वो है कि कम उसमें फीस में हम लोग को मत्ता मैक्सिमम देते हैं अब तो लंजना जी उसमें कोई इस नहीं है बस सब्सक्राइब करें अगर एक दम सामने होगा तो आप देखेंगे ना नज्दीक से अपने हाथ देखेंगे ना इस तो आपको अपने हाथ में दिख जाए धलान कैसे हम नॉर्मली लेवल कैसे चेक करते हैं किसी चीज़ का लेवल चेक करने के लिए इस देखते हैं कि इतना जादा उठा हुआ कि इतना दबा हुआ तो ऐसी देखेंगे पाविष्ट्री अर्लान किया है यूपर इसको पड़ाना भी अपने ही आपने उत्राही पेशिता काम है कि पामिष्ट्री के जिसके उपर श्ट्रॉंग एक प्रस्ट्राइब कि रेखाओ को रवा पाना हरेक्से नहीं बुद अब पास ये दोनोग चीज ब्रत्रा मोगा अब निश्चंत रही है जो दिलिवरी होगी वो बेड़ जोड़ोगा okay thank you thank you i'm just putting the uh screen of course it is can you please uh work यह जैसे फ्रेखा यह वह दो बेसिक से बहुत मैंच अलेकिन पर यहाँ पर जिस पोश्टन को यहाँ पर square hand shining hand and its related disease pointed hands uh conical hands philosophical hands soft hand hard hand color and stability of hand thumb finger just like i have explained finger fingers is marking on the tip of the fingers marking on the total finger of nails just say nerves and mental disorder of nails means that you can see the color combinations of different different color of nails so we can also know which disorder we have written first throat disorder and nails tuberculosis and nails paralysis nails mountains jupiter mount mount all jitam mounds ke baare mein ho hai uskat hand line magia lifetime head line fate line heart line mercury line in se related jitne bhi matlab haat me jitne bhi mount thai unse related jitne bhi lines hai unse sammantit disease unse unse related jitne bhi disease hootai uske baare mein padehenge sangehenge aur phir uska kior kya hai wo bhi sange kior matlab astrological upai with karmic upai matlab ap practically kya karay 이야 jis se us chiz mei apko jaldi se aram aaji sir next slide but arayu next slide right so this journey is a two-month journey पर पूप पपर था ये ज फिसलिए आधी पैसमत है। इसलिक पर से पर से बढ़ पर जिसे पर सेखेंगे लिग आगर का सकते है। कि लब पर यहां सकीन शेरिंग करेंगे सब्सक्राइब करेंगे सब्सक्राइब करेंगे सब्सक्राइब किया पहले एडवांस नेवल है जो लोगों ने बेसिक नहीं किया उनसे रिक्रस्टरी की बेसिक की क्लास कर सकते हैं मतहले बेसिक बामिस्टी का जो कोर्स वीडियो है और सब्सक्राइब करेंगे सब्सक्राइब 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 अब उसके लिए क्यों ने वो प्यों ने कर वा देंगे उसका पहले साथा उसके वाद आप जब आईगी तो उसे आपकी पकड़ आजएगी तो आपकी पकड़ आजएगी यह पूरी स्ट्रेक्ट्ट्रल डिजाइन है इस वीडिशे पर इस वीडिशे पर इस वीडिशे किसी परकाल का तो आप पूछ सकते हैं कि इसमें सारों ली मैडीकल पामिस्टी के बारे में बताया जाए लेकिन पड़िशे पूरी होगी सब्सक्राइब टेलिंग के उपर लाइन उट्री होते हैं उसकी अदर जो ब्लॉक्स होते हैं उसकी कि यह चिसोंदर धीडिकलशे का पार्ट होगेगा मैडिकल पामिस्टी बन अपी स्पेशल अटेंशन सब्जेक्ट है इसका इसमें रेशनशिप्स भी आएंगे रेशनशिप्स कैसे रहे हैं इसमें पुछ भी देखना फाइनेंस मैं इस कि आप लोगों को समझ में आए कि को एक उमर के बाद ना इंसान को अपना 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 करना पर तो आप यह सीखने के बाद अपने आपको खुदी यह समझ पाएंगे कि आपको कौन सी बिमारी हो सकती है साइकलोजिकल लिए आप कितने स्ट्रॉंग बन सकते हैं खुद अपने आपको कितना प्रिपेर रख सकते हैं ट्रॉंग और श्मरोजिकल बिए उन अपने जिए उनका इनफेक्ट कर रहें जिनकों भी अपनेंट में टीप में छी आपको किसी का और प्रिशान किसी का और प्रश्वान प्रिस आप परका तो और प्लीज आस्यों प्रश्च और ने सिटेटर से क्लास स्टाट उदेगी जिनको भी एंवल्मेंट करना प्रीस कीप आप विधिन दे टाइमिट पिर तकी इस आप में आप पर सेके और जिनको बिसिक करना बिसिक किली भी वह एक एड़ी से संपर कर सकते हैं और जैसे पने शुआ ता था दो वो सीटर के ना कोओ इस डिसक्तो बिसीट विट्रस कॉपल एक इस आप एक एक पाइर एक पाइड पाय और रिख एक पूर्ली दिनक्स रिटर ये नेक्ट रसिके प्लान में है तो जुंतो करना बोरो कर गाहिव आणियों संपक कर सके और पर पनिजिक कर सकते हैं प्र ड्यब आपको बहुत इनों बाद देखा मैंने आज अगास में आज जी सर गुड़ी इवनिंग जी आपको प्रश्टन दिया आपको हाँ बीच में थोड़ा वो मारा जेन फेस्टिवल जल रहा था फिर एक वेरेज फेमिली में थे तो तो भी थोड़ा बजी हो गया तो ड़ी तो अपको बीचेशन वर सुपर्ब से वरी सुपर्ब वरी कॉंप्लिकेटर सब्जेक्ट एक्सपें वरी इन वरी सिंपल एंड इजी मैंनर इस विश्चता है जी से मुश्किल सब्जेक्ट आसां साथ बनागे पेश करते हैं अधिस मैंने बेजिक किया नहीं है तो एल ट्राइं फॉस्ट दूट फिर बात में बीचवे चाह पास दिन मिलेंगे चाह पास दिन में अगरा पांच शे वीडियो भी कवार कर लेते हैं तो इस थे विडियो भी कंटिनुव अडवास खाओ एंधिस अजी से क्या अगवादा बिसी टॉम्नोलोजी आमने चाह पी बैसी शेड्ट शेप सेच्चर आपैस थे बीचिट इस गूट थे आपास दिज्ट दूट इस गूट विश्ट थे थे श्टिव इंदे फेंदे पताए बताए इत्कस तो बताए है हाँ वुजु मैंने आपको एक कोर्स के लिए बोलाता इसलिए तो उसा कोर्स का सर वो लॉफ अट्रेक्शन वह करेंगे सर्ड वी इस अधियर गिव संटेंगे ओके ओके सर्ड ओके सर्ड वो मेरी वो शिल्पी मैडम करवाती है वो मतलब उनको नॉलेच अचे सब्चेक्ट है मुझे एदा ही लन्ट वी इस सब्चेक्ट है क्वाज़ खेक्टी तो आपके सर्ड जाए तो अबस्ट पामिस्टिक शेशन साथिंग डिक्सिक बेस्टर श्यारेशन तो बास्टेक्स बास्टी शेट बास्टें मतलब रग्सटाए श कि अपना हाथ जगनात कहते है ना तो बस अपना हाथ जगनात कहते है तो यह सीख लो बहुत फाइदे में रहेंगे आप अपने हाथ के बारीक रेखाओं को और अच्छे से देख सकते हैं समझ सकते हैं तो इसमें दो चीजें कुछ-कुछ चीजें जैसे अभी बुला कि आयल मसाज कर सकते हैं वो कुछ उपाए रहता है जिस अरोमा थेरेपी के थ्रूस का ट्रीट्मेंट होता है क्या सर रिपिट कीजे ना सर मेरे अवाज चला गया हाँ अरोमा थेरेपी हम लोग करते ना जैसे ब्रसकती को अच्छा करना है तो सैंडल ओल यूसरा ठीक हैं बेसिकली पाम जो है ना यह पाम जो हमारा जो है उर्जा का केंड रहें इस अन एनर्जी पॉंट और इसका कनेक्शन पूरे बॉड़ी के हर एक बॉड़ी पार्ट के साथ में मसाज तेल से करेंगे समझों या क्रीम से करें तो वह इफेक्ट अंडर ओर्गंस में भी होता रहेगा ना कुछ चेंज हां बिल्कुल तो वही मैं कहा रहा हूं कि ब्रहस्पती से रिलेटेट को अब प्लाइटरी के हिसाब से और अरोमा थेलेपी इसमें काफी जादा यूस फुल रहता है यह बी पार्ट आने वाला इसमें आउट अपने पूछ लिया मैं बता दूंगा यह बता देंगे कौन-कौन से अरोमा यूस होता है वह बता दोंगा अच्छा बेसिक कितने मेने है सार दो मेने बेसिक पिडिवोगे जो अगे आएगा सर इसमे भी इसमे जब आगे आएगा एगा देज़ा वह डिपैंड करेंगा तुकि इस दोनों सब्यक्राव में वह इंपॉर्टर अबास्ट आये तो समय के बाद आएगा मना इमिएट नहीं आएगा आएगा अप्त आप लोग जब आप लोग जब पढ़ने के बाद इसको समझ लेंगे थोड़ा बहुत प्रैक्टिस करने लग जाएंगे जब यह अंडर्स्टूड हो जागा एक दम तब आपको पोस्ट्राइशन वाला समझने हैं पोस्ट्रेट के लिए हम लोग जो स्टार्ट करें अच्छ तर्ट आपको जाओ खुट्छ एक परश्ट करें वे दिएलली और संदे को नौ जोग जनली लेख लिए लिए ईवनी से नाइक ट्रीक के लिए का उन्यूँ सब्सक्तिंट पर वेक्टार्ट करेंगे संदे को गुट्डिस सब्सक्राइब गुट्टिस के एले लिए हुट है और सब्जेक के डिलिवरी आज के आमने कर दिया और जुन यूर अवलकम इंटी जर्नी ऑफ दी अर्वांग पामिश्टी फॉर टूमस्ट अग्ले शरीवार को फिर विलतिया सबके साथ आप अब तक लिए जन्यवाद नमश्कारा सकता है थैंक यू सर थैंक यू राजीर थैंक यू मितुन सर थैंक यू मितुन सर थैंक यू राजीर सर थैंक यू